तो कल हम लोग पढ़ रहे थे काइनेमाटिक्स चीक सक्राइस काइनेमाटिक्स पढ़ रहे थे और उसमें हमने समझा था कि क्या होता है और नो स्लिपिंग के ऊपर एक क्वेशन भी किया था और उसके पहले कुछ और चीज़ें अगे बढ़ा रहे हैं हम लोग कुछ क्वेशन और देखते इसके ऊपर तो लेट्स लुक अट इस और यहां पर देखो यह तो यहां पर यह तीन गियर यह और यह जो है आउसे तीन गियर्स है मेरे पास और उसके आउसके सी ने डाइमेंशन्स दे रखें, इंचेस में दे रखें, ठीक है, लोइंग दाट गियर ए रोटेट स्क्लॉक्वाइज इस कॉंस्टन आंगल व्लॉस्टी सिक्स हंडड़ आर्पीम, तो गियर ए जो है, यह सिक्स हंड़ आर्पीम से घुम रहा है, कि जब गियर ए घुमेगा, तो यह गियर भी को भी घुमाएगा, और जो घुमाएगा, तो क्या है, टैंगेंशन्स स्पीड दोनों की परापर है, इसी तरह से हमको रेश्यू का यूस करके विलॉस्टी वर्क आउट करनी है, तो क्या है हमारा, गियर ए रोटेट्स क्लॉक्वाइज, गुम रहा है, विध कॉंस्ट अंगिल आउस्टी ओमेगा इस सिक्संड़ आर्पीम, समय के question clear है सभी को, ठीक है, कुछ से try करो, फिर उसके discuss करेंगे, जल्गी से कर लो इसको, ठीक है, इसको discuss कर लेते हैं, यह मुझकी है, simple ही है, बस हर जगह पर तो मैं no slipping की condition लगाते चलना है, किसी भी साथ से, जहां पर तो मैश हो रहे हैं आपस में, तो क्या लिखा, मैंने due to no slipping, tangential speeds at the contact points must be same, तो इसलिए यहां पर मैंने लिखा, omega a into ra should be equal to, यहां पर omega b into rb, rb is contact point का radius में बहुत है, तो इससे बस 600 rpm into 2 inch, should be equal to omega b into 4 inch, by the way double dash नमादो inches होता है, ठीक है, तो इससे omega b मेरी आ गई 300 rpm, तो यह 300 rpm से घुम रहा है, क्यासे घुम रहा होगा, यह ऐसे घुम रहा है तो यह उल्टा घुम रहा होगा, एक clockwise होगा तो दूसरा anti clockwise होगा, similarly due to the inner gear contact with c, अब यहां पर क्या है, इनर gear का जो radius है, वो 2 inches ही है, ध्यान रखना, ठीक है, ओके, तो यहां पर भी मैं velocity बराबर कर रहा हूँ, तो omega b into 2 inch, यह समच गए, यह इस point की contact velocity, that should be equal to omega c into 6 inches, तो इससे omega c की value आ गए 100 rpm, ओके, अब इसके बाद तुम्हें acceleration पूचा है, इस point का, तो जो gear c का है, उसका centrifugal acceleration इधर होगा, और जो gear b का point है, उसका centrifugal acceleration इधर होगा, ठीक है, centiple acceleration होगा, कितना omega square into radius, बस वही करें, तो acceleration of c क्या हो जाएगा, omega c square into r, तो inner gear के लिए omega b square into 2 inches हो जाएगा, तो वो calculate तरो होगे, तो approximately इतना आ जाता है, 2 into 10 to the power 3, inch per second square, यह मैंने meters में नहीं convert किया, सब कुछ inches में, तो inches में ही record करें, इसी तरह से c के लिए, c की omega square into radius उसका 6 inches है, तो यह 2 by 3 into 10 to the power 3 inches per second square आ जाएगा, तो I hope this is clear to everybody, आया सभी को समयच में, तो फिर अगला question देखते हैं, तो फिर अगले question में क्या है हम लोग के पास, तो यह एक spool है, spool समझते हो, चर्की, चर्की है जो constant omega से घूमरी है, ऐसे लगातार, एक ही omega से घूमे जारी, घूमे ज से जो घूमते हैं, उसके बार magnetic tape लिपटती जाएगी रहे, और constant omega से घूमते रहता है, तो उस तरह से ही समझते हो, यह चर्की है, घूमे जारी, घूमे जारी है, और इसके ओपर एक tape लिपटती जारी है, जैसे स्पूल घूमेगा, और ज्यादा tape लिपटती जारी है, आग नियरली सर्कुलर मान सकते हैं, और इसी से रिलेटेट हमारा question है, देखो, क्या पूछ रहा है, इस instant पे मुझे बताना है, एक जेनरल आर पे इसका acceleration क्या होगा, statement clear है, problem की, ठीक है, तो मैं वापस इसको जूम इन कर दे रहा हूँ, और अब तुम लोग पुछ से ट्राइ गरो question, data क्या given है, omega naught और r के terms में, और ये b के terms में तो हमें इस tape का acceleration calculate करें, ठीक है, तो अब इसको discuss कर लेते हैं हम दोग, इन की, तो instantaneous velocity tape की क्या होगी, वो तो omega naught into r हो जाएगे, गर instantaneous radius r है, तो omega naught into r हो जाएगी, instantaneous velocity, ठीक है, तो acceleration क्या हो जाएगा, तो हम क्या सकते है, omega naught तो मेरा fix है, constant omega से घुमे जा रहा है, तो omega naught तो fix है, omega naught into r dot, यानि omega naught into dr by dt, ये मेरी acceleration भी जाएगी, तो dr by dt निकालना है, तो देखो, हर turn में क्या है, thickness जो स्पूल की b से, मारी बढ़ जाएगी, एक चक्कर के अंदर b से मेरी thickness बढ़ जा रही, right, समझ में बात के लिए, proximity, तो अगर स्पूल को मैं circle की तरह से मैं सोचूँ, तो radius at general time पर क्या होगा, r naught plus omega naught t by 2 pi into b, ये समझ में आ रहा है, क्या क्या है, initial radius, plus कितना angle घूम जाएगा, वो omega naught t तो angle घूम जाएगा, तो number of turns कितने हो जाएगे, एक turn में 2 pi का चकर होता है, कितने चकर पूरे हो चुके होगे, omega naught t into 2 pi, इतने number of चकर पूरे हो जाएगे, right, और हर चकर में b से मेरी thickness बढ़ रही है, तो total thickness कितनी ही बढ़ चुके होगी, omega naught t by 2 pi into b, यह thickness at a general time होगे, आई बास हमेंगे, ठीक है, तो dr by dt फिर क्या हो जागा, इसी को differentiate कर दिया, तो dr by dt क्या आगया, omega naught b by 2 pi, इसको उठा गया होगे, पूट कर दो, तो क्या बन गया, acceleration क्या आगया, omega naught, और dr by dt, omega naught b by 2 pi, तो omega naught square b upon 2 pi, यह मेरा tape का acceleration कितनी है, clear है सबी को, ठीक है, यहाँ पैसे मान के चल रहेंगी, tape horizontally चल रही है, वैसे actually tape जो horizontal की जिएक है, यानि जैसे जैसे thickness बढ़ेगी, tape को भी छोड़ा-छोड़ा उपर की लेके जानी पड़ेगी, तो हमें वह वाले acceleration को consider नहीं है, वह वाले acceleration लेना है, तो उसमें d square r by dt square r add करना पड़ेग तो एक vertical activation और होगा, उसको हमने ignore कर दिया, but there should be a d square r by dt square also, which is not intended, question में वह intended नहीं था, जो answer दे रिखा है, clear है सबी को, ठीक है, तो आगे बढ़ते फिर, ठीक है, तो अभी अगला question देखते है, अगला question भी कुछ-कुछ similar है, but यहाँ पे चीज़ें कुछ अलग तरह से हो रह तो new sprints के लिए क्या होता है, roll से हमारा paper निकल रहा होता है, और paper निकलने की speed constant होती है, जिसे पिछले case में को मेरी angular speed constant थी ना, यहाँ पे angular speed constant नहीं है, यहाँ पे linear speed paper को निकालना की constant है, तो obviously अगर linear speed constant होता है, यहाँ पे इसका angular acceleration कुछ होगा, omega constant नहीं रह पाएगी, क्यों कि जैसे-जैसे यह paper आगे निकलते जार, radius कम होते जाएगा, right, समझ में आई बात की नहीं, तो यहाँ पे speed constant है, और angular velocity से related हमें कुछ calculate करना है, तो क्या question है, फट देरो, question है, in a continuous printing process, paper is drawn into the presses at a constant speed V, constant speed से press खीच चले, ठीक, denoting by R the radius of the paper roll at any general time, at any general given time, and by V the thickness of the paper, derive an expression for angular acceleration of the paper roll, तो एक general time पे V और R के टांस में मुझे इसका angular acceleration calculate करना है, ठीक है, समझ में आगे question क्या है, तो मैं वापस इसको zoom in कर दे, तो solution शुप किया, आप लोग इसको try कर सकते हैं, ठीक है, तो discuss करते हैं, यह भी कुछ-कुछ पिछले question जैसा ही है, बस यह expression हलका सा अलग हो, speed constant है, त तो देखो, acceleration निकालना है, तो V मेरा क्या omega r, तो omega क्या V by r, right, instantaneous, तो D omega by dt क्या हो जाएगा, minus 1 by r square, dr by dt into V, V constant, dr by dt substitute कर दो मेरा काम बन जाएगा, right, उच्छा, radius अट है, general time T क्या होगा, initial radius मालो, r0 है, तो dt time में integral omega dt upon 2 pi, इतने तो number of चक्कर हो जाएग, integral omega dt, total angle हो हो है, right, तो this upon 2 pi कर देंगे, तो कितने चकर हो चुके है, इसके पूरे, into V तो यह तला चलेगा, हर चकर में B thickness है, तो total कितनी thickness कम होगा, तो यह मेरी पास, क्या आगया, यह मेरे पास, यह आगया, r as a function of time, तो dr by dt क्या हो जाएगा, इसी को differentiate कर दो, तो वो क्या आजाएगा, सोच के दो, integrate कर ले, differentiate कर दो किसी चीज़ को, तो वही चीज़ वापस आजाएगा, तो क्या जाएगा यह, minus B omega by 2 by, समझ में आ रहा है कि नहीं, omega को time के respect में integrate किया, और time के respect में differentiate किया, वापस वही आ जाएगा, अब इसको ठागे substitute कर दो, तो क्या है, minus 1 by r square, और v और dr by dt के लेगा, यह डाल दिया में, तो यह क्या आ गया, v square v by 2 by r, यह मेरा angular acceleration आ जाएगा, और जैसे टेप कीचते जाओगे, और angular acceleration मेरा यह देख रहा है, यह बढ़ते जाएगा, जैसे र कम होते जाएगा, angular acceleration मेरा बढ़ते जाएगा, रिडेस जैसे कम होते जा रहा है, inverse ratio of r qq proportion ले मारा angular acceleration, clear है सबी को, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ सकते, अब ही मैं अगला question introduce कर रहा हूं, तो अगला question में क्या है, यह winter season है, तो winter season में क्या है, एक ही जगा है, cycle चलाना है, घर के अंदर हम दो, ठीक है, तो उसके लिए क्या करते है, cycle का पिछला वील है, और पिछला वील एक ही जगा घुमने वाला, और नीचे जो हमने क्या दे र तो उसी तरह से यहां पे क्या है, यह conveyor type का arrangement है, जिसमें यह conveyor तीछे भागते जा रहा होगा, और इसकी cycle जो एक ही जगे ऐसे चल रही है, इस तरह की situation ही, right, so now what is happening, यहां पे जब हम pedal मार रहे है, तो pedal का जो radius है, वो pedal का जो radius दे रहता है, वो 6.5 inch है, generally तुम देखते, pedal का जो radius होता है, यानि pedal जो pivoted होता है, उससे जो pedal का distance होता है, जहां पे actual तुम pair रखते है, तो वो जो radius होता है, वो इस वाले wheel के radius से जादा होता है, यह जो basically gear, यहां पे gear होता है, इस gear के radius से जादा होता है, तो वही दिख रहा है, तो pedal का radius कितना दिख रहे है, 6.5 inch, तो 6.5 inch पर तुम पेडल मारो हो जिसकी वाज़े से यह गियर घुम रहे और इस गियर का खुब का रेडियस कितना है डायमेटर 7 इंच है यानि इसका रेडियस जो इन ध्ल्री 3.5 इंच है अभी क्या होगा पेडल मारोगे तो यह गियर घुमेगा तो गियर के साथ तुमारी चेन और जो sprocket होता है वह axle से जोड़ा होता है और axle जो होता है वह wheel के साथ जोड़ा होता है तो जिस angular velocity से स्प्राइट घुमेगा उसी angular velocity से मेरा wheel घुमेगा और जब wheel घुमेगा तो wheel का जो bottommost point है वह conveyor के touch में है और अगर conveyor मेरा slip नहीं हो रहा है, wheel के relative, तो conveyor के point की speed वही होगी, जो की मेरे ये पीछे वाले wheel की speed हो रहा है, तो अभी क्या है, ये जो pedal mark ये cyclist, इसका जो क्यों कहते है, speed है, ये बढ़ते हैं जा रहा है, मतलब instantaneous speed दे रखी, कितने rate से रखा देरी pedal को, और speed के बढ़ने का rate करने है, तो मैं पढ़ देरो, भी formally question कहा है, तो here's the question, let me read, a cyclist uses a stationary trainer during the winters to keep in shape, knowing that she pushes down on her pedal with a velocity 26 inches per second, that increases at the rate of 2 inch per second square, ये linear acceleration दे रखा, ध्यान रखी, 2 inches per second square ये इसका r alpha होगा, इसे 2 inches per second square, unit से समझ में आरा हम, वो r alpha की value, pedal का अगर radius r है, तो r alpha की value ये दू रखी, right, determine the velocity and acceleration of point D on the bottom of the rear wheel, तो ये point D का मुझे velocity और acceleration नकालना है, in fact, on the bottom of the rear wheel के दो interpretation हो सकते है, conveyor का point है, या फिर ये wheel का point है, वैसे ही है, तो question तो wheel का ही point बोल रहा है, अगर wheel का point है, तो acceleration में उसका centripetal acceleration और tangential acceleration दोन हो आना चाहिए, ठीक है, और अगर conveyor है, तो conveyor के के कियस में tangential acceleration होएगा, तो try करो कुछ से, अच्छे, यहां से bottom of the rear wheel से तुमको क्या meaning लेना है, यानि conveyor के point का acceleration ने कालना है, ठीक है, मैं clarify कर देता हूँ, क्योंकि थोड़ी सी ambiguous लगरे में जाले हो, यहां clear, point of the conveyor, point D is on conveyor, figure के अंदर दिख नहीं रहा है, अचली conveyor के उपर, ये conveyor का ठीक है, अभी करो, इस चुप, ठीक है, मैं zoom in कर दे रहाँ, solution चुपा होती है, try करो, ठीक है, तो, जैसे मैंने बोला था, बस वही steps हैं, discuss curve solution, तो मैंने symbols कुछ use की है, pedal को P बोला है, G को pedal के साब जुड़ा हूँआ जो gear है, उसको बोला है, G, S जो है, तीछे का sprocket है, उसको बोला है, ठीक है, तो, ओमेगा ओफ पेडल क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा, linear velocity of pedal divided by radius of the pedal, रहे, पेडल भूम रहे न, तो, पेडल नीचे जा रहा है, तो, इसकी जो speed है, वो क्या होगा, ओमेगा ओफ पेडल into radius of the pedal, रहे, बैसलिए, पेडल का, ओमेगा, velocity of pedal divided by radius of pedal, which is also, ओमेगा ओफ गियर, पेडल गियर जो है, ठीक है, और ओमेगा ओफ गियर, ये pedal gear into radius of gear, ये इसकी क्या हो जाएगी, tangential speed हो जाएगी, तो, जो chain की tangential speed यहाँ पर, वही sprocket के ओपर भी tangential speed होगी, तो, चेन की length अगर constant यह, राइट, तो, ये omega of sprocket into radius of sprocket हो जाएगा, ठीक है, य इससे मेरी omega of sprocket के आगए, इसी को rearrange करो, तो omega of sprocket आजाएगी, omega of the pedal gear into radius of the gear divided by radius of the sprocket, और omega of the gear के लिए मैंने क्या किया है, यह substitute कर दी जीज़े, तो क्या हो जाएगा, समझ में आ रहा है, इनी questions है, समझ में आ रहा है, sprocket की omega, ठीक है, और velocity of point D क्या जाएगा, वो omega of sprocket और omega of wheel तो same है, omega of sprocket into radius of this wheel, तो वो point D की velocity आ जाएगी, ठीक है, पिछे की दरफ, तो VD क्या हो जाएगा, omega of sprocket into radius of the wheel, तो अब इसको पहले symbols में calculate किया, उसके बाद numbers डाल दी, समझ में आ रहा है क्या क्या कर दी, ठीक है, ठीक है, बराबर कर दी यहां पे, और उसके बाद इसकी omega निगल गे, उसके बाद पर speed निगल, तो यह मेरा क्या आ गया, अगर यहां पे conveyor होता है, तो मैंने वैसा interpretation लिया, कि अगर यहां पे conveyor होता है, तो conveyor की speed कितनी होती, तो जो bicycle की speed होती है, वही conveyor की speed होती, acceleration के factors सबढ़ेगा वही होने वाले हैं, जो हमारे angular velocity के factors होने वाले हैं, तो इसलिए acceleration के पूरा का पूरा expression में दुबारा से derive नहीं किया, तो बस किसी को या तो सोच लोगे, इसी का derivative लेना था, तो VD मेरा यह आ रहा है, expression में, इसी को differentiate करोगे, तो DVD by DT में क्या आ जाएगा VP के जाएगा है, acceleration of P आ जाएगा रहा है, और बाकी तो सब radii तो constant सी ही, तो इसका use करके point D का acceleration आ जाएगा, वो 8.61 inch per second square आ जाएगा, तो यह क्या है, conveyor के point का backward acceleration में जाएगा, ठीके, यहाँ पे conveyor के point की जाएगा, अगर मानलो bicycle के point का acceleration कुशा होता, तो financial acceleration तो इतना ही होत समझ्या ही बात की नहीं, ठीक है, तो clear है, यहाँ पे कुछ remark मैंने लिखा, क्या लिखा, since bike is stationary and D is moving, had the D been stationary, bike would have appeared to be moving with speed VD and A1, यह बात समझ में आएगा होगी, conveyor के frame, अगर ground frame में देखे हैं तो bike अपनी जगा पे दिख रहा है, और conveyor पीछे जा रहा है, VD और AD सो, right, इसक ग्राउंड के उपर चले ही bicycle, तो उस तरह की feeling, समझ गे, clear, ठीक है, so I hope this question is clear to everybody, आगे बढ़ सकते हैं, इसके बाद हम लोग kinematics of fixed axis rotation वाला section हम लोगा complete होगे, कुछ questions के आपने बाद में और नहीं, अब हम लोग चल रहे हैं, एक अगले topic की तरफ, that is kinetic energy fixed axis rotation, kinetic energy से मैं, moment of inertia को relate करूँगा, और उसके बाद फिर moment of inertia निकालना सेखेंगे, अलग-अलग तरह के bodies के moments of inertia कैसे निकलते हैं, अलग-अलग theorems करेंगे, फिर उसके बाद हम देखेंगे, energy method पर फिर lot के आएंगे, यानि kinetic energy का expression तो यहीं पर लिखेंगे, पर इसको use करना, moments of inertia निकालने का इसका use कैसे करना है, उससे कैसे angular acceleration calculate होते हैं, linear acceleration calculate होते हैं, तो वो सब, यानि बिसिकली जैसे work energy theorem नहीं लगाएगी, इमने straight line motion type के हो रहते हैं, यहाँ पर rotating bodies के ओपर work energy theorem लगा के देखेंगे, gravity का work हुआ, तो कितनी omega हैगी, जब block कितना गर गया है, समझगे, उसके बाद मे the end of our fixed axis rotation, फिर उसके अगले week में हम लोग करेंगे moving axis rotation, यानि rolling हो दे रहा, rolling and slipping, इसके अगले notes के इंदर रहे हैं, तो अभी बात करते हैं, हम लोग kinetic energy in fixed axis rotation, तो मान लो यह कोई body है, rigid body arbitrary, और यह O से है, तो कोई access जा रहा, और इस O के through जो access है, इसके body ओमेगा से से करेंगे, समझो, इसके कील आर पार निकाल दी, कोई आलू है, आलू में के कील निकाल दी, इसके आलू को ऐसे घुमार है, तो अभी क्या है, अगर इस axis से र आई perpendicular distance पे कोई point है, आयत point pi, तो इसकी speed क्या होगी, तो मैं पता है, circle में जा रहा है, तो omega into ri के इसकी टूट हो जाएगे, mass का mi है, तो कानेट इनर्जी क्या होगी, half mi into omega ri का whole square, ठीक है, और फिर कानेट इनर्जी करनी है, तो इस तरह के सारे particles की कानेट इनर्जी आट कर दोगा, तो तो rigid body की कानेट इनर्जी क्या होगी, क्या लिका, consider a rigid body rotating about a fixed axis as shown with an angular velocity omega, this ri is the perpendicular distance of a point pi from the axis, its speed is given as vi is equal to omega into ri, thus if its mass is mi, its क kinetic energy is, kei is half mi omega times ri the square, thus the kinetic energy of entire rigid body क्या हो जाएगा, summation लगा दो इसके उपर सारे particles के साथ, तो sigma kei, that is, half omega square तो तो common निकल लाएगा, हर तंग के साथ half omega square क्या है, ठीक है, half omega square और बचेगा क्या अंदर, sigma mi ri square बचेगा, तो यह जो quantity sigma mi ri square है, इसका नाम है, इसको कहते है, moment of inertia, ठीक ह sigma mi ri square is called the moment of inertia of the rigid body about the given fixed axis, so kinetic energy के है, half into moment of inertia about instantaneous axis, यानि, fix axis into omega square, यह मेरा kinetic energy का expression नागे, ठीक है, तो जिसमें से यह आई यह क्या हो गया, मेरा, यह moment of inertia हो गया, axis A के बचेगा, sigma mi ri square, in the upcoming sections, we will be deriving moments of inertia of some standard geometries and also prove that and state some important theorem related to moments of inertia, of various bodies, तो यह जीरे-जीरे करके देखेंगे, अभी यहाँ पर यह देख लो, kinetic energy का derivation समझ में आया सभी को, straight forward, I don't think, इसमें कोई doubt होने चीए, ठीक है, clear है ना यह, तो फिर आगे बढ़ सकते है, ठीक है, इसके बाद फिर हम लोग moments of inertia निकालने से related कुछ theorem देखते, तो सबसे पहली theorem मैंने इसका नाम रखता, पिछकु theorem वापस किताबों में इस नाम से मत तूड़ना, यह कोई standard नाम नहीं, यह common sense theorem है, बट लिखी नहीं रहती किताबों, ठीक है, बट इसका खाइदा बहुत है, इसका use बहुत है, इसलिए मैंने इसको formal नाम ही दो दिया, पिछकु theorem अब सोचो, इन सारे particles को मैं move कर रहा हूं, axis के parallel, यहनि जितने भी particles है, सोचो, इसके सारे dust particles है, उनको नीचे गिराखे, इसको मैंने disk में इसको, पिछका दिया इसको, लेकिन पिछकाने की process में मैंने क्या किया, पिछकाने की process में हर एक particle का, axis से distance मैंने change नहीं गया, दिख distance from the axis is still the same, I have not changed the distance of any particle from the axis, उसको पिछका भी दिया, क्योंकि distance from the axis चेंज नहीं हुआ, इसका मतलब क्या है, कि मेरी नई geometry बनी, उसके लिए भी आरा ही तो वही का वही है, इस नई geometry का भी moment of inertia वही होगा, जो की original geometry का moment of inertia होगा, समझ मैं ही बात की नहीं, तो यही मेरी पिछक common sense बात है, तो या तो ऐसे पिछका भी सकते हैं, इचा, दूसरा क्या है, एक और पिछका से मैं जाड़ू लगा सकते हूं, कैसे, सोच के देखो, यह disk के लिटर से, इस disk को मैं ऐसे tangentially जाड़ू लगा दूँ, मतलब समझ रहो, यह ऐसे है, और इसके radius के long ऐसे मैं और उसको मैं ऐसे से करके, बाहर का जला जाओं, और सारो को एक line के along इकठा कर दूँ, तो यह जो tangential जाड़ू लगा हो, इस process में भी मैं किसी particle को pass मैं नहीं लेकर आ रहा, समझ मैं ही बात के नहीं, क्यानि यह जो particle है, जाड़ू लगा के मैं लो सबको इधर इकठा करना ज यह particle धुमा के मैं ऐसे करके, ऐसे लेकर आगे है, यह particle जिसको धुमा के यहां पे है, लेकर आगे है, तो अभी मेरे को क्या है, अभी मेरे को एक non-inform की line बनी दिखेगी, सारे dust particles लाइन पर इकठे दिखे दिखेगी, समझ्यारी बात के नहीं, लेकिन यह जो मैंने टैंशे जाडू लगाने के process में किसी भी particle को मैंने axis के पास नहीं लाया है, जो distance था axis के, ओई कवई maintained है, तो कैसी-कैसी जाडू लगाना allowed है, हम या तो axis के parallel जाडू लगा सकते हैं, कैसे पहले first step में क्या कहता, cylinder को pitch का दिया था, axis के parallel जाडू लगाना allowed है, और tangentially जाडू लगाना allowed यानि axis से sweep कर सकते, axis के perpendicular direction में ऐसे से sweep कर सकते हैं, यानि tangential direction बोलना चाडू लगाना नहीं allowed है, तो हम axis के pass नहीं ला सकते हो, मतब particles को समेट के अंदर नहीं कर सकते हो, समझ गे, that is not allowed, ना तो cylinder के form में उसको समेट के pass कर सकते हो, ना जब वो disk बन गी तब भी हम pass नहीं कर सकत at every instant, skew perpendicular motion कर रहें तो, समझ गे, which is equivalent to a tangential sweep, so what type of sweeping is allowed, axial sweep and tangential sweeps are allowed, radial sweeps are not allowed, for finding equivalent momentum inertia, टीके, तो समझ गे, क्या है Pichku theorem, बागी, Pichku theorem का ulta भी true है, यानि ये disk बन गी, तो disk को खींच के में दौरा cylinder बना हो, तो भी same momentum inertia होगा, टीके, मैंनो उसका नाम तो नहीं दिया था, but last patch मे सागने को इसको गोलता था, खींच कुछ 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 के रहा है, यहां पर वापस खींच के वापस उतको बना दिया रही, तो वो visualization भी कहीं खहीं पर, देखोगे किसी-किसी question में, फायदेबंद होता है, where you do the reverse process, जातर वैसे हम पिचकाते ही है, ले इस particles are moved mentally, यह मन सोचना है, यह लोहे का पी से इसको में कैसे पिचकाऊंगा, mentally पिचका रहे है, यह सारी process में mentally कर रहे है, ठीक है, तो its particles are moved mentally in such a way that the distance of its particles from the axis is conserved, then the moment of inertia of the object about the axis remains conserved, obviously बात, particle of distance नहीं हो, the moment of inertia change नहीं हो, thus in the adjacent figure, if we squeeze the cylinder by moving the particles parallel to the axis to form a disk, the moment of inertia of the disk, will be same as that of the original cylinder, ठीक है, axial sweeps are allowed, that is moving particles parallel to the axis, वो allowed है, tangential sweeps are allowed, that is moving the particles along the circular arc centered on the axis, that is also allowed, radial sweeps are not allowed, that is moving particles nearer to the axis or away from the axis is not allowed, यह ध्यान रखना, कई वर बच्चे जैसे मर जी पिचकू ठीरम लगाने लगते है, पिचकू ठीरम लगाने से पहले, mind में एक्दम clear कर लो, की axis क्या है, ठीक है अगर अगर मान लो, मेरा axis यह होता, तब थोड़ी ना पिचका सकते से, अगर यह होता और ऐसे पिचका के disc बना देता, तब तो तुम एक्सिस के पास ले आया है, पार्टे तो समझ में आ रही बात की नहीं, तो फिचकू ठीरम लगाने से पहले clear कर लो, की axis कैसा है, या फ पाइदा कुछ नहीं होगा, लेकिन disc का हम लों को मालूम रहा है, तो ऐसे पिचका सकते हो, समझ में आ ही बात के नहीं, तो before applying पिचकू ठीरम, make sure you understand where is the axis, उस axis के parallel या tangential ही चला सकते हो, प्र ऐसा नहीं कि किसी भी चीज़ को जैसे मर जी पिचका दो, ठीक है, ऐसा नहीं है किचका ना, किसी खास तरह से allowed, right, so be very careful, फिर क्या दिका, simultaneous axial and tangential sweeps are also allowed, तो मतलब, यानि एक साथ मैं यह दबा भी सकता हूँ और tangentially भी मूव कर सकता हूँ, जैसे, या फिर order of operation matter नहीं करता हूँ, मैं चाहता था, इस cylinder को पहले tangential sweep कर लेता, tangential sweep कर लेता हो, एक rectangle बन जाता तो फिर मैं दबा जाता हूँ, वो भी allowed था, that, that is also allowed, समझ में ही बात की नहीं, ठीके, okay, okay, so simultaneous axial and tangential sweep की एक साथ हम कर सकते चाहें, तो, पिचको theorem often helps in transforming the geometries with unknown moments of inertia into ones with known moments of inertia, तो कुस standards that हमको मालूम रहते हैं, उसमें हम convert कर लेते हैं, known geometries में हम transform कर लेते हैं, unknown geometries को, तो हमारा क साम हो जाता, ठीक है, एक बार इस section को देखें लो, कुछ डाउट अगरो, बड़ो इसको अच्छे से, इसके बाद हम लोग बात करते है, moment of inertia of a circular arc, तो मानलो यह कोई arc है, इस arc का mass M है और radius R है, ठीक है, तो क्या करो, इसको tangential sweep लगाओ, tangential sweep लगाओ तो सारा का-सारा mass एक point पी concentrate हो जाए गरे, और उस point का distance क्या होगा, axis से r distance होगा, axis by the way मेरा going into the page है, समझे है, passing through point हो and going into the page, इसकी tangential sweep लगाई के सारा का-सारा single particle ही बन गया, एक particle at a distance r, तो उसके बाद तो moment of inertia लिखना simple ही है, अगर single particle ही है, पर axis से r distance पे तो उसका moment of inertia लिखना सिंपल ही है, अगर single particle axis O, which is perpendicular to the page and passing through the center of करवेचे, इधर से ऐसे axis जा रहे, of the ring, we can now sweep the arc tangentially and collect all the mass at point T, तो सारे rust को ऐसे ऐसे करगे, इकठा करगे, point T पे इकठा करगे, पे इकठा करगे, इकठा करगे, इकठा करगे, इकठा करगे, पे इकठा करगे, रस its moment of inertia is as if all the mass were located at T by pitch 0, रस, आई क्या होज रखते, तो इसके बाद फिर हम लोग क्या करते है, momentum inertia निकालते है, कोई rod है, जिसकी mass density ही जए, x to the power n के proportional है, फाइदा क्या होगा, इस rod में हम convert करना शुरू करते हैं, कई geometries जो है, इस rod में convert होने लग जाएंगे, तो इसका momentum inertia निकालने है, तो बहुत सारी geometries हम convert करके, बहुत सारी geometries को मैं rod से convert करके, momentum inertia सीथे लिख दूँगा, तो पूरा integrate दोबारा नहीं करना पड़ी है, तो क्या लिखा मैंने, consider a rod of linear mass density varies as lambda is equal to kx to the power n, यह मेरी mass density vary गर दी है, ठीक है, where x is the distance from the axis o-o-, o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o- जो rod की length यह perpendicular है, okay, ऐसे जा रहा है, let its total mass be m and total length be l, तो इसका total mass m है और total length यह जो दे रखे, यह मुझे l दे रखे, okay, we wish to find its moment of inertia about its end point axis o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o-o- lambda dx इसका mass हो जाएगा और distance का x, तो lambda dx into x square इसका elemental moment of inertia हो जाएगा, और उसकोट आगे integrate कर देगे, total amount of inertia हो जाएगा, making sense, ठीक है, तो we consider an element of thickness dx at a distance x from the axis, तो di का है, चोटा सा moment of inertia, that is, lambda dx वो तो चोटा सा mass हो जाएगा, into x square, तो यह क्या हो जाएगा, k x to the power n plus 2 into dx, क्योंकि lambda मेर अपने आप में x to the power n k proportional है, right, तो आप इसको ठाके integrate कर दिया हमने, तो क्या आजाएगा मेरा, तो k x to the power n plus 2 dx, 0 से l तक integrate कर दिया हमने इसको, टिक है, तो इसको बस integrate करके हमारे पास क्या आजाता, यह आजाता, k l to the power n plus 3 upon n plus 3 आजाता, समझ में आगे रहे हो, simple integration, अब मैं इ इसी तरह से integrate करके mask भी निकाल सकता हम, तो mask क्या होगा, lambda dx जो है, छोटे से element का mask होगा, तो lambda dx को directly integrate करूँगे, तो में पस total mask आजाएगा, right, तो lambda dx मेरा छोटा मास है, तो यह क्या हो जाएगा, मेरा k x to the power n dx, तो total mask क्या हो जाएगा, इसका integral, तो यह आजाता, k l to the power n plus 1 upon n plus 1, यह मेरा mass आजए, तो अब क्या कर सकते हैं, इन दोने equations में से k को eliminate कर सकते हैं, m के टांस में k को substitute कर दो, यहाँ पर, तो finally तुम्हारे पस क्या आजाता है, वो दिख रहा होगा, या तो divide कर दो, दोने equations, इधर m है, और i है, तो i by m, और इधर से divide कर रोगा, तो k क्या आज तो समझ में आ रहा है, uniform rod होगी तो prove हो गया, ml square by 3 आ रहा है तो answer, right, uniform rod होगी तो, ऐसी एगर मान लो, तुम्हारे disk है, latest से, disk है, और disk को तुम sweep करोगे, latest से, तो r distance पे कितने particles के कट्थे होंगे, 2 pi r के proportional particles के कट्थे होंगे, सोचो, यह disk है, और इस access के about तुमने financial sweep दी, सारे particles जब यहां पे कट्थे करो, तो r distance पे कितने particles के कट्थे होंगे, 2 pi r के बरावर particles के कट्थे होंगे, 2 pi r के proportional, यानि x to the power 1 के proportional rod बना ही, right, disk को sweep लगाओगे, तो 8 to the power 1 के proportional होगा, तो फिर क्या हो जाएगा, इसमें n को 1 डाल दोगे, तो 1 plus 1 upon 1 plus 3 into m r square, right, तो m r square by 2 आ तो एक बार देख लो, इस section में कहीं पे भी doubt है, तो मेरे को बोल तो फिर इसके बार moments of inertia निकालते है, तो इसके बाद हम लोग क्या गरते है, moment of inertia की sector का निकालते है, sector में बढ़ा होगा, यानि sector हो का भरा होगा, तो r radius का मानलो कोई sector है, पूरा सर्कल हो या sector हो, essentially अगर तु sector के लिए भी वैसी sweep लगा होगा, और पूरे सर्कल है, तो भी वैसी sweep लगा होगा, तो moment of inertia तो same ही आने माला, is it not, mass m, radius r का चाया, sector हो जाया, complete disk को होगा, तो क्या लिखा, consider a disk of mass m and radius r, we wish to find its moment of inertia about axis o passing through its center and perpendicular to its plane, समझ में है कैसा axis है, ये इसका symmetry axis a disk का, रहे, टीके, if we tangentially sweep the dust particles forming the disk, we will have a rod whose mass density will be proportional to r to the power 1, इसको sweep लगा होगे, तो समझ में आने कितने particles इकटे होगे, r to the power 1 के proportional, यहां पे 2 pi capital R के बरावर, यहां पे 0 particle इकटे होगे, तो जैसे जैसे दूर जाओगे, circumference के proportions, number of particles बढ़ते लेंगे, तो इसका मतलब, r to the power 1 के proportional होगे, तो क्या लिखा, where r is the distance from the axis, this is because particles collected a distance r1 to be proportional to 2 pi r, thus we will have a rod with lambda is equal to k r to the power 1, accordingly by result derived in previous section, क्या होगे, i m r square into 1 plus 1 upon 1 plus 3, समझ गे, n plus 1 upon n plus 3 था, तो n के लिखा, 1 डागे, तो क्या आगे, half m r square होगे, तो क्या होगे, disk comment of inertia about symmetry axis क्या आगे, half m r square, तो sector के लिए भी true है, और for that matter cylindrical sector के लिए भी true है, cylindrical sector के लिए समझे लो, या तो पूरा सिलिंडर हो, पूरा सिलिंडर और डेस्टो मैंने दिखा, दिखाई दिया तक ही फिछकु जिरम से एक बराबर, पूरा सिलिंडर नहीं गया, cylindrical sector, cylindrical sector का क्या मतलब होगा, यह जो sector है, इसको ठागे, थीच दो, स्पेस में, उपर की दरस्वीद ल और एक्सिस कैसा है, एक्सिस मेरा इस रॉड के end point पे theta angle पे inclined है, समझ में है कैसा axis है, यह जैसे समझे हो, यह pencil अगर मेरा, तो ऐसे से कर गों भी है roll, समझ गे, तो vertical से theta angle पे मेरी rod inclined है, ऐसा बोल तो axis vertical है, या फिर, मैं जो समझ गे, rod के respect मेरा, axis का angle theta है, यह axis का angle theta, आप इस का moment of inertia मुझे निकालना है, तो क्या करें, अब इसको क्या करो, इस rod के particles को गिरा दो नीचे, ठीक है, सारे dust particles है, इसको नीचे गिरा दो, इसको गिराना तो, गिराना तो allowed है, एक rod और बन जाएगी, जिसकी length क्या हो जाएगी, एल की जाएगी, एल साइन theta length हो जाएगी, और number of particles, तो हर जाएगा, बराबर बराबर ही गिराएगा, दिख रहे हैं, यहाँ पे, तो यह क्या हो जाएगा, एक साइट पार जीरो के proportional, होगा, इसको पार जीरो के proportional, एल साइन theta length की, rod बन जाएगी, mass तो भईगा भई रहेगा, क्यों ही dust particles गिरा है, तो समझ में है, तो क्या ह जाएगा, moment of inertia, तो rod के लिए, ml square by 3 होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, in fact, x की value तो 0 है, n की value 0 है, तो क्या लिखा, consider uniform rod of mass element length है, whose moment of inertia has to be found about axis o dash, which is inclined tangle theta with respect to the rod, if we move the particle of the rod vertically, we get projection as l sin theta, यह projection l sin theta है, तो standard case में convert हो गया, बस यह है कि length जो है, l sin theta तर रिप्रेस होगा, अमने इसलिए मैं इसको projection लेता हूँ, right, thus transforming it to our standard case, lambda is k x to the power 0, तो फिर टोटल लेंक भी l sin theta, तो क्या हो जाएगा है, n plus 1 upon n plus 3, 0 plus 1 upon 0 plus 3 into m into l sin theta का square, right, तो क्या आगे, ml square by 3 sin square theta, यह मेरा momentum inertia, अब इस case में अगर theta मेरा 90 degree है, तो end point के बाट perpendicular axis है, तो ml square by 3 होगा, ठीक है, वही लुक तो इस theta is 90 degree, i is ml square by 3, और यही चीज़ जो है, हम, जैसे rod के लिए मैंने इस axis के बाट किया, वही मेरा lamina अगर मैं लो, lamina हो तो समझते हैं, भरी इस sheet को lamina जाते हैं, तो rectangular sheet है मेरी मान लो, l width की और hight की, तो इसका इस axis के बाट मेंट नहीं पता लगाना है, इसको ऐसे आक्सेस के बाट निकालना rectangular sheet का, तो क्या गरोगे, ऐसे pitch का गरो, तो क्या बन जाएगी, फिर hight की rod बन जाएगी, आक्सेस यह हो जाएगी, और hight की rod बन जाएगी, तो m x square by 3, समझे हैं भरते हैं, तो clear हुआ, कैसे निकाला, rod अगर एंड point, और general theta angle, 90 degree वाला ज्यादा ही ह यह याद रहे हैं, वैसे तो यह भी याद रहे हैं, तो सही है, तो clear है सभी को, इसके पास हम लोग बात करते है, moment of inertia of a rod about its perpendicular bicector, तो यह बहुत ज्यादा result इसलिए derived किया, तो perpendicular bicector मतलब कि इसको दो आधी rods के वराबर treat कर सकते हैं, अगर पूरी rod का mass m है, तो इसको सोच सकत है कि l by 2 rod की, l by 2 length की rod है, mass इसका m by 2 और इधर भी l by 2 length की rod है, और mass m by 2 है, और rod about end point तो निकाली रखा, तो end point वाला result निकाल दो, आधी rod का निकाल के double कर दो, समझ में आई बात कि नि, तो पिसले case में reduce हो रहा है, क्या हो जाएगा, there the problem can be divided into finding moment of inertia of two rods, each of length l by 2, thus using the result of previous case, आई की जगे l by 2 रखा, तो m by 2 into l by 2 का square divided by 3, तो ये right half का हो गया, इतना ही left half का, इसले into 2, तो ये क्या आगया, ml square by 12, तो ये याद रखने है, ठीके, तो rod का perpendicular bisectical rod कितना होता है, ml square by 12, इसी की जगे अगर मालो, midpoint से ही pass कर रहा है, लेकिन theta angle पर axis, तो फिर ml square by 12 sin square theta हो जाएगा, वो समझ में आ रहा होगा है, वापस पिछकु तिरम लगाओगे और standard rod में converter होगे, तो देख लो, कुछ doubt अथा बोल सकते हो, इस rod को में tangential sweep करके इसी के उपर overlap कर सकता था, तो ये क्या बन जाता है, m mass की l by 2 length की rod बन जाती है, तो उसके अंदर वैसे ही लगा सकते है, ml square by 3 ह इसके बाद हम लोग बात करते है, moment of inertia of triangular lamina, axis parallel to the base through the apex, तो ये कोई triangle है, और axis के ऐसा, ये इसका base है, तो base के parallel यहाँ पे मेरा axis हो रहे है, और altitude की length है मेरी, अब क्या कर सकते है, इस triangle को पिछका सकते है, axis के parallel particles को move करोगे, तो क्या बनेगा, ऐसे एक rod बन जाएगी, और क्या देख पा रहे हैं कि जो rod बनेगी, उसके अंदर जो number of particles इगठे होंगे, that will be proportional to distance to the power 1, नदर आधा है न, क्योंकि ये length दिख रहा है, distance के साथ में, अगर ये x है distance, तो ये x tan theta हो जाएगा, जो width है, x tan theta 1, समझो, ये theta 1 angle है, ये theta 2 angle है, तो ये length दिख रहे है, directly linear distance to proportional, ये width और उत्रही number of particles इगठे होंगे, तो इसका मतलब क्या है, फिर x to the power 1 गी rod बन जाएगे, तो बस n plus 1 upon n plus 3 into ml square लागा, तो ये तो वही आजागे, क्या लिखा, consider triangular lamina of mass m and height h whose moment of inertia has to be found about axis o dash, इस axis here of moment of inertia मुझे निखालना, टिके, if we squeeze the triangle by sweeping the particles parallel to o dash, we will have a vertical rod of height h with mass density proportional to y to the power 1, अगर इसको मैं y गोलता है, तो y to the power 1 के पॉर्शन, देखे हैं न, y tan theta के पॉर्शन number of particles होंगे, right, where y is the depth from the axis, thus by our standard result, i is equal to mx square into 1 plus 1 upon 1 plus 3, तो क्या आगया, mx square by, sorry, ये mx square by 2 आगया, मिले हम नोगा, ठीके, तो समझ में आले है, तो ये हमारा triangular lamina का moment of inertia आगया, कुछ doubt है तो इसमे लोगों ने कुछ moments of inertia निकालना सी था, एक दो question और fixed axis kinematics के उपर हमने देखे, ठीक है, तो अगली class जब भी होगी हम लोगी उसके अंदर थोड़े और moments of inertia देखेंगे, conical shell का, फिर solid cone का moment of inertia, फिर solid sphere का, spherical shell का, ये सारी चीज़े हम लोग आने वाले classes में देखेंगे, और उस सारी चाहने, next class name, alright, so this is it for today's class, thank you.